हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज का जो हमारा वीडियो है दोस्तों वो iPhone SE 2020 या iPhone SE 2 की बैटरी लाइफ के ऊपर है। आप लोगों ने बहुत दिन से मुझे बोल रखा है कि इसका फुल डे का battery Review कीजिए, यानी कि सारे जो जनरल एप्लीकेशन है उसको इस्तेमाल करके, फ़ोन कॉल वगैरह इस्तेमाल करके बताइए हमको कि इसकी बैटरी लाइफ कैसी है। और बहुत लोगों ने, मैक्सिमम लोगों ने मुझे ये बोला था कि पबजी के बिना बताइए कि बैटरी लाइफ कैसी, क्योंकि पबजी का जो गेम प्ले मैंने किया था उसमें बताया था आपको बैटरी ड्रेन जो है वो पबजी के दौरान कितनी होती है। तो आज इस वीडियो में आपको मैं सारी चीज़ें बताऊंगा कि पबजी के दौरान कितनी बैटरी लाइफ ड्रेन होती है, अगर आप पबजी प्लेयर हो तो आपको क्या चीज़ें कंसिडर करनी है, अगर आप एक रेगुलर यूज़र हो, मॉडरेट टू हैवी या मॉडरेट यूज़र हो तो आपको जो है किस टाइप की इसमें बैटरी लाइफ मिल सकती है, सारे डिटेल्स बताऊंगा। और मैं सच में इसकी जो बैटरी लाइफ के बारे में एक्सपेक्ट किया था उससे बेटर बैटरी लाइफ निकली। इसकी बैटरी लाइफ से मैं इंप्रेस हुआ हूँ, कंसिडरिंग द फैक्ट कि इसमें सिर्फ 1820 एम एच कैपेसिटी की बैटरी है। इतनी छोटी बैटरी रहने के बाद भी इतनी एफिशिएंटली जो है इसको ये बैटरी मैनेजमेंट कर रहा है, ये देख के जो है मैं काफ़ी इंप्रेस हुआ। यहाँ पे कुछ बातें मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि बहुत लोग जो है नेगेटिव में चले जाते हैं, उनको बताना चाहता हूँ कि ये जो iPhone SE है ये मैंने खुद अपने पैसे डालकर खरीदा है, एप्पल ने मुझे फ्री में भेजा नहीं है, ना एप्पल ने मुझे कोई पैसे दिए इसकी तारीफ करने के लिए। तो जो भी मैं बोलूँगा, जो मेरा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दे के और एक्चुअल प्रूफ्स बता के आपको वही बताने वाला हूँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। और इसके अलावा अगर आपको कोई ज़्यादा बैटरी लाइफ वाला फ़ोन चाहिए, क्योंकि इतनी ज़्यादा बैटरी लाइफ नहीं है इसकी, जो है सब आपके सामने मैं बता दूंगा, तो आप आईफोन टेन आर के लिए जा सकते हो, थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा डाल के उसमें ज़्यादा बैटरी लाइफ मिलेगी, ऑलमोस्ट डबल, या फिर आईफोन 11 के लिए भी जा सकते हो, लेकिन इसके लिए इससे जो है आपको ऑलमोस्ट डबल पैसे देने पड़ेंगे। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों वीडियो की, इसकी चार्जिंग टाइम के बारे में बता के। मैंने यहाँ पे जो चार्जर इस्तेमाल किया है वो एक पीडी चार्जर है। आप एप्पल का पीडी चार्जर ले सकते हो या कोई थर्ड पार्टी का ले सकते हो, जिसमें अठारह वाट का मिनिमम जो है आउटपुट वोल्टेज होना चाहिए। एक type C to lightning cable का आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको 10% से 80% जो मैंने यहाँ पे चार्ज किया है वो तकरीबन एक घंटे में चार्ज हुआ है। एक घंटे में आप 80% तक अपने फ़ोन की बैटरी को चार्ज कर पाएंगे और उसके बाद का जो टाइम है वो ट्रिकल चार्जिंग मोड में चला जाता है, फास्ट चार्जिंग उस टाइम पे ऑफ हो जाती है, तो पूरे 52 मिनट्स लगेंगे बाकी का 20% चार्ज होने के लिए। तो 0 टू 100% जाने के लिए उतना ही टाइम लेता है जितने दूसरे आईफोन्स है, आईफोन टेन आर है, आईफोन 11 है। फास्ट चार्जर का इस्तेमाल करने के बाद भी आपको उतना ही टाइम लगेगा ये सारे फ़ोन्स पे। तो अगर आप जीरो करते हो पूरी बैटरी तो आपको काफ़ी टाइम लगने वाला है इस फ़ोन को चार्ज करने के लिए। जैसे आपको दूसरे आईफोन्स पे, चाहे वो प्रो मैक्स क्यों ना हो, आपको उतना टाइम लगता है, उतना ही ये फ़ोन पे भी टाइम लगने वाला है। अगर आप इन बॉक्स जो चार्जर आता है उसको इस्तेमाल करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। वो रात के लिए आप रख सकते हो, जब रात में आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पर लगाते हो। अब यहाँ पे दोस्तों बहुत लोग का बोलना ऐसा है कि लोग सिम कार्ड डाले बिना जो है वो रिव्यू कर देते हैं। मैं आपको बताऊँ, अपना जो प्राइमरी सिम कार्ड है जियो का, वो मैंने अपने आईफोन 11 से निकाल कर इसमें डाला और सारे एप्लीकेशन इसमें जो है ट्रांसफ़र किए, यहाँ पे इंस्टॉल किए, जो भी मैं अपने आईफोन 11 में इस्तेमाल करता हूँ। तो जो भी मैं आपको बताऊँगा सारा प्रैक्टिकल यूजेज के हिसाब से मैं आपको बताने वाला हूँ।
तो गाइज़ आज है फ्राइडे का दिन, यहाँ पे देख सकते हैं आप 29 मई है आज की तारीख। कल की पहले बात कर लेते हैं कि दो दिन से मैंने इसको टेस्ट किया है। कभी भी आपको कंसिस्टेंटली देखना है ये बैटरी लाइफ कितनी, तो एक दिन में आप नहीं बता सकते। बहुत लोग एक दिन में ही अपना वर्डिक्ट देते हैं, लेकिन वो गलत है। यहाँ पे बैटरी में चले जाते हैं हम लोग और यहाँ पे जाते हैं लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में नहीं, लास्ट सिक्स डेज में, क्योंकि कल की हमको बैटरी लाइफ देखनी है।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये लास्ट सिक्स डेज का यहाँ पे स्टेटिस्टिक्स है और यहाँ पे मैं कल पे क्लिक कर देता हूँ, यानी कि जो 28 मई का तारीख है थर्सडे, तो यहाँ पे जो screen on time नजर आ रहा है ये थर्सडे के लिए, यानी कि थर्सडे की
जो रात 12 बजे से लेके फिर फ्राइडे की रात 12 बजे तक का। तो ये मेरे 24 फोर आवर्स के चार्ज साइकिल का screen on time नहीं है, वो मैं आगे आपको बताऊंगा। यहाँ पे एक्टिविटी आपको दिखा देता हूँ कि कौन सा एप्लीकेशन ने कितनी देर यूज़ किया। तो शो बैटरी यूजेज पे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके Instagram, Twitter, YouTube, Gmail, Facebook वगैरह मैंने कितनी देर इस्तेमाल किया है। फ़ोन कॉल मैंने जो है 11 मिनट के किए हैं, फ़ोटोज़ को मैंने कितनी देर इस्तेमाल किया है, Amazon जैसे shopping applications, FaceTime calling वगैरह, व्हाट्सएप मैंने कितनी देर इस्तेमाल किया है। व्हाट्सएप का मेरा यूजेज ज़्यादा नहीं रहता, मैं फ़ोन पे ज़्यादा व्हाट्सएप को इस्तेमाल नहीं करता क्योंकि वक्त की बर्बादी है, बाकी कुछ नहीं। अभी आपको स्क्रीनशॉट पे लेके चलता हूँ, डिटेल में बताता हूँ कि स्टैटिस्टिक्स कैसे थे थर्सडे के मेरे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये थर्सडे का मेरा स्क्रीनशॉट है। 9 बजे से लेके अगले दिन 9 बजे तक मैंने अपने फ़ोन को इस्तेमाल किया single charge पे। जब मैंने इसको 9 बजे चार्जिंग पे लगाया तब इसकी बैटरी थी 16%। यहाँ पे आप देख सकते हो जब ये टाइमिंग है 8:58 AM का, सुबह के 9 बजे का, आज का फ्राइडे का, आज सुबह 9 बजे मैंने इसको चार्जिंग पे फिर से लगाया। और यहाँ पे बैटरी का ग्राफ भी आपको समझाता हूँ कि बहुत लोग को ये ग्राफ जो है वो समझ में ही नहीं आता, बहुत सारे रिव्यूअर्स को भी समझ में नहीं आता, तो आप लोग भी ठीक से समझिए तो आपको समझ में आएगा। यहाँ पे जो बैटरी की एक्टिविटी है वो यहाँ पे आपको मैं बताता हूँ। देखिए 9 बजे से लेके सुबह के 9 बजे तक ये पूरे 24 आवर्स की एक्टिविटी है। 28 मई को सुबह 9 बजे मैंने यहाँ पे इसको चार्जिंग पे से हटाया था, यहाँ पे बैटरी लेवल 100% था। यहाँ से जो है बैटरी ड्रेन होती चली गई जब मैं इसको यूज़ कर रहा था। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टीप जो है बैटरी ड्रेन हुई है, यहाँ पे ग्रेजुअल हुई है क्योंकि सुबह मैं एडिटिंग कर रहा था, इतना मुझे टाइम नहीं मिला फ़ोन यूज़ करने के लिए। लेकिन जैसे ही मैं फ़ोन यूज़ करता रहा यहाँ पे स्टीप बैटरी ड्रेन हुई है यहाँ तक, और उसके बाद जो है वो स्टीपनेस जो है वो कम हो गई, यानी कि बैटरी ड्रेन इतना फास्ट नहीं हुई क्योंकि यहाँ पे इस एरिया में मैंने इसको इस्तेमाल ही नहीं किया। रात के 12 बजे से लेके सुबह के 8-9 बजे तक मैंने इसको इस्तेमाल नहीं किया, तकरीबन 8 बजे तक। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बैटरी जो है उस टाइम पे कितनी ड्रेन हुई। तो मुझे अच्छे से याद है कि रात के 12 बजे जब मैंने इसको साइड टेबल पे रख दिया था अपने बेड के साइड टेबल पे, और इसका जो वाईफाई है और डेटा है, डेटा को ऑफ कर दिया, वाईफाई को डिस्कनेक्ट कर दिया। इसको बोलते डिस्कनेक्ट, और सेटिंग में जाके जब आप ऑफ करोगे तो उसको बोलते कंप्लीटली ऑफ। तो इसको डिस्कनेक्ट किया और ये सुबह के 7 बजे तक डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो सुबह के 7 बजे 8 बजे तक जो है इसमें आइडल बैटरी ड्रेन हुआ है, 24 से लेके 19% पे बैटरी आ गई थी जब मैंने इसको अपने हाथ में उठाया सुबह के 8 बजे के आसपास। तो यानी कि आइडल बैटरी ड्रेन जो है पूरी रात भर में 8 घंटे में 5% इसके अंदर हुई है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो screen on time है इन 24 घंटों के अंदर वो साढ़े तीन घंटे तीन आवर चालीस मिनट के आसपास है, जहाँ पे मेरी बैटरी 100 से लेके 16% पे आ गई थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगेन एक्टिविटी जिसके अंदर आपको वही सारी चीजें दिखेगी। तो इस टाइप की battery लाइफ आपको मिल सकती है अगर आप एक मॉडरेट यूजर हो, पबजी नहीं खेलते हो तो। अब आते हैं दोस्तों सेटिंग के अंदर। सेटिंग में देखिए मैं आपको फिर से बैटरी में लेके जाता हूँ। बैटरी के अंदर हम लोग जाते हैं लास्ट 24 आवर्स के अंदर, और आज का टाइमिंग आपको बताता हूँ। लास्ट 24 आवर्स में मैं कल का टाइमिंग आपको नहीं बता रहा हूँ, बहुत लोग आपको ठीक से समझाएंगे नहीं ये चीज़, लेकिन मैं आपको ठीक से समझा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ये चार्ज होता गया जब मैंने इसको सुबह 9:30 बजे चार्ज पे लगाया, और लास्ट चार्ज 100% जब लेवल किया मैंने वो था 12:30 बजे। 12:30 बजे के बाद अगर मैंने इसको एक सेकंड के लिए भी चार्जिंग पे लगाया होता तो यहाँ पे लास्ट चार्ज लेवल आ जाता और टाइमिंग लिख के आ जाता। इसको मैं ऑल्टर नहीं कर सकता। यहाँ पे देखिए दोस्तों 12 बजे जो है मैंने इसको चार्जिंग पे लगाया और इसको ग्रेजुअली यूज़ करता रहा।
दोपहर के जो तीन बजे के आसपास मैंने इसको ज़्यादा टाइम यूज़ किया। यहाँ पे आप देखेंगे screen on time सुबह से लेके अब तक का साढ़े बारह बजे से लेके अभी पौने दस बज रहे हैं और थर्टी फोर परसेंट जो है बैटरी पे मेरा फ़ोन आया हुआ है। तो इन नौ या दस घंटों के अंदर मैंने किस तरीके से फ़ोन को इस्तेमाल किया वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे यहाँ पे देखिए शो एक्टिविटी पे आप टैप करेंगे तो कितने मिनट कौन सी चीज़ मैंने इस्तेमाल किया वो देख लीजिए। देखिए यूट्यूब आज मैंने जो है ऑलमोस्ट एक घंटा इस्तेमाल किया, Facebook पे थर्टी फाइव मिनट्स गुजारे, फोटोज़ में अपने जो है ट्वेंटी सेवन मिनट्स क्योंकि मैं थोड़े बहुत फोटोज़ एडिट कर रहा था उसके बाद थोड़ा टाइम पास मैं कर रहा था। फिर Instagram में पंद्रह मिनट के आसपास बाईस मिनट मैंने फ़ोन कॉल पे बात किया जो कि कल से ज़्यादा है। Twitter पे मैंने चौदह मिनट गुजारे, जीमेल मैंने एटीन मिनट्स तक इस्तेमाल किया, home and lock screen, Y T studio, Amazon, Safari, camera. आज मैंने व्हाट्सएप जो है एक मिनट इस्तेमाल किया, व्हाट्सएप में ज़्यादा यूज़ नहीं करता, अब व्हाट्सएप थोड़ा ज़्यादा यूज़ करनी है, थोड़ी ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो सकती है। बैंकिंग एप्लीकेशन, सारी चीज़ें जो इस्तेमाल करनी थी पबजी को छोड़ के सब चीज़ें मैंने इस्तेमाल किया। और अभी मेरे फ़ोन में थर्टी फोर परसेंट जो है वो बैटरी बची हुई है और अभी तक जो है मैंने इतना इस्तेमाल कर चुका हूँ अपने फ़ोन को। तो अगर आप दोस्तों पबजी नहीं खेलते हो, नॉर्मल तरीके से फ़ोन को इस्तेमाल करते हो, तो पूरा दिन की जो बैटरी लाइफ है आपको आराम से ये फ़ोन दे सकता है। साढ़े बारह बजे मैंने इसको चार्जिंग पे से हटाया था और अभी भी पौने दस बजे, दस बजे के आसपास जो है थर्टी फोर परसेंट इसकी बैटरी लाइफ बाकी है।
और यहाँ पे अभी हम लोग बात करते हैं पबजी की। देखिए पहली बात तो यहाँ पे दोस्तों 40% अभी बैटरी लाइफ इसकी बाकी है, यानी कि आराम से मैं इसको और एक से डेढ़ घंटा जो है अगर कंटिन्यूसली यूज़ करूँ screen on time मुझे मिल सकता है आराम से, यानी कि साढ़े चार से पाँच घंटे का screen on time ये फ़ोन जो है वो निकाल सकता है, which is really good for the battery capacity that this phone has. यानी कि सिर्फ अठारह सौ बीस एम एच कैपेसिटी बैटरी में इतनी अच्छी बैटरी लाइफ दे रहा है, तो ये एक काफ़ी अच्छी बात है। पबजी अगर आप खेलते हो तो पबजी गेम प्ले का जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें साफ तौर पर बताया था कि स्मूथ और एक्सट्रीम पे जब आप गेम प्ले करते हो और पाँच मिनट का गेम खेलते हो तो तीन परसेंट आपकी बैटरी लाइफ जो है वो ड्रॉप होती है एवरी फाइव मिनट्स के ऊपर। तो यानी कि अगर आप हंड्रेड परसेंट से लेके पबजी खेलते हो जीरो परसेंट बैटरी आने तक, तो यहाँ पे आप जो है तीन घंटे पबजी खेल सकते हो। कोई बता रहा था कि दो घंटे खेल सकते हैं, लेकिन आप तीन घंटे जो है कंटिन्यूसली नॉन स्टॉप इस पर ढाई से तीन घंटे के बीच में पबजी गेम प्ले कर सकते हो अगर आप स्मूथ और एक्सट्रीम की सेटिंग पे इसको रखते हो तो। तो यहाँ पे जो बैटरी लाइफ मेरे फ़ोन में अभी बची हुई है यानी कि फोर्टी परसेंट, इस पे मैं एटलीस्ट एक घंटा जो है पबजी गेम प्ले कर सकता हूँ, क्योंकि thirty six percent per hour PUBG में बैटरी ड्रेन होती है इस फ़ोन की। तो दोस्तों ये था इस फ़ोन का iPhone SE 2020 का एक battery review के डे टू डे लाइफ में एक मॉडरेट यूज़र जो है अगर थोड़ा हैवियर साइड पे भी जाता है तो किस तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकता है। अगर आपके ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा पबजी है तो इस फ़ोन को अवॉइड कीजिए, क्योंकि पबजी बहुत अच्छे चलता है, लेकिन अगर आप बाहर घूमते हो ज़्यादा और पबजी खेलना पसंद करते हो बस में ट्रैवल करते टाइम ऐसा कभी, तो वहाँ पर आपको जो है एक पावर बैंक साथ में कैरी करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ज़्यादा जो है ऑफिस में रहते हो या घर में रहते हो जहाँ पे आपके पास एक चार्जर जो है नज़दीक में है और फिर आप पबजी ज़्यादा खेलते हो इस पर, तो आप चार्जिंग करते हुए या पबजी खेलने के बाद भी चार्ज कर सकते हो, एक फास्ट चार्जर छोटा मोटा आप खरीद सकते हो। रही बात किन लोगों को ये iPhone SE जो है बैटरी लाइफ के हिसाब से लेना चाहिए और किन को नहीं लेना चाहिए बताता हूँ। जिनका बजट रेस्ट्रिक्टेड है, अगर वो iPhone SE के अलावा उसके ऊपर का कोई भी आईफोन नहीं ले सकते, आईफोन टेन आर नहीं ले सकते, आईफोन इलेवन नहीं ले सकते,
तो वो लोग इस फ़ोन के लिए जा सकते हैं कि पुराने जितने भी आईफोन हैं यहाँ पे जो मेरे टेबल पे रखे हुए हैं वो भी, और जो दूसरे भी है जैसे आईफोन सेवन है, आईफोन सिक्स एस है, आईफोन एट है, उनके सामने अगर इसकी battery life देखेंगे तो आपको मच बेटर battery life इसमें देखने मिलने वाली है। अगर आप एक एवरेज यूज़र हो या मॉडरेट से थोड़ा हैवियर साइड पे भी हो तो भी आप जो है इससे अच्छी battery life निकाल पाएंगे। तो यही था दोस्तों इसका battery review. मेरा इसमें कोई बेनिफिट नहीं है। अगर आप आईफोन टेन आर भी लेते हो तो भी मैं खुश हूँ, iPhone SE लेते हो तो भी मैं खुश हूँ। दोनों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और पहले कॉमेंट में मैंने पिन करके रखा है, वहाँ से जाके आप जो भी बेस्ट रेट है Amazon Flipkart पर आप चेकआउट कर सकते हो। मेरा इसमें पर्सनल कोई भी फ़ायदा नहीं है, इसके बारे में कोई झूठ बोलने का, इसके बारे में सच बोलने का जो था वो मैंने आपको बता दिया, आगे आपकी मर्जी है। तो आप लोग क्या सोचते हैं दोस्तों इसकी battery life के बारे में, ठीक है, बुरी है, क्या है, जो भी आप सोचते हो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.